आज की recipe बहुत ही यूनिक और इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो शायद आपने कभी गेहूँ से बनने वाला इतना मज़ेदार और इतना सॉफ्ट नाश्ता देखा होगा। तो चलिए बनाते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम चटनी तैयार करेंगे। तो चटनी के लिए यहाँ पे मैंने मूंगफली को थोड़े से ऑयल में फ्राई करके ले लिया है। आधा कप मूंगफली है। इसके साथ थोड़ा सा लहसुन ऐड करेंगे, चार पाँच कली, एक इंच अदरक का टुकड़ा, दो से तीन हरी मिर्ची ऐड करेंगे और थोड़ा सा करी पत्ता। इसे पानी डाल करके हम पीस लेंगे। तो चटनी की थिकनेस आप अपने अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ पे ऐड किया है मैंने एक चौथाई चम्मच के करीब लाल मिर्चों का पाउडर। इसी के साथ हम यहाँ पे ऐड करेंगे आधा चम्मच जीरा पाउडर और थोड़ा सा नमक। अब इसमें हम इसे अच्छे से मिला देंगे। नमक हमें यहाँ पे कम ही रखना है। लीजिए तो चटनी हमारी बन के तैयार है। इस चटनी को तड़के देने की भी ज़रूरत नहीं है। तो चलिए हम मेन प्रोसेस में चलते हैं। तो यहाँ पे ले लिया है मैंने आधा कप gehun daliya। इसे बारीक वाला दलिया कहते हैं। ये बारीक वाला दलिया है। इसी के साथ हम एक चौथाई कप यहाँ पे खट्टी दही ऐड कर देंगे। दही अगर आप इस्तेमाल नहीं करना चाहते हैं तो नींबू का रस इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसे पानी डाल करके हम पंद्रह मिनट के लिए भीगने के लिए रख देंगे, फूलने के लिए रख देंगे। तो देखिए पंद्रह मिनट हो चुका है, दही को इसने बहुत ही बढ़िया से अब्जॉर्ब कर लिया है। अब एक मिक्सर ग्राइंडर में हम इसे ट्रांसफ़र कर देंगे। बेसिकली हमें इसे पीसना है। तो यहाँ पे मैंने इसे ट्रांसफ़र कर दिया है। अब इसके साथ ऐड करेंगे एक चौथाई कप सूजी, बारीक वाली सूजी या मोटी वाली कोई भी ले सकते हैं। और पानी डाल करके इसे हमें पतला सा पेस्ट तैयार कर लेना है। देख सकते हैं आप इसकी कंसिस्टेंसी इस तरीके से होनी चाहिए। अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड कर लेते हैं। बहुत ज़्यादा इसमें सामान नहीं लगता है। तो यहाँ पे हम ऐड करेंगे एक चम्मच के करीब चिली फ्लेक्स। आप यहाँ पे हरी मिर्ची भी ऐड कर सकते हैं या फिर सूखी मिर्ची को बारीक काट करके ऐड कर सकते हैं। और थोड़ा सा स्वाद के अनुसार नमक डाल लेंगे। तो नमक को हमें यहाँ पे सावधानी से डालना है, थोड़ा कम ही नमक इसमें जाता है। अब सूजी फूलने के लिए हम यहाँ दो मिनट से तीन मिनट के लिए इसे रेस्ट के लिए छोड़ देंगे। तो दो तीन मिनट के बाद ये हमारा बैटर बढ़िया से थिक हो चुका है। अब यहाँ पे मैंने आधा कप मटर लिया था, इसे दरदरा इस तरीके से पीस लिया है। और यहाँ पे लेंगे फ्रेश धनिया। आप यहाँ पे कोई भी सब्जी का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसे हम अच्छे से इसमें मिला लेंगे। मटर कच्चा ही मैंने इसे पीसा था, इसलिए मैंने इसे डायरेक्टली इसमें ऐड कर दिया है। अब यहाँ पे ले लेंगे हम इनो। इनो का पाउच ले लेंगे। तो पूरा इनो हमें यहाँ पे नहीं डालना है, आधा डालना है, मतलब कि आधा टीस्पून हमें इनो का इस्तेमाल करना है, पूरा हमें नहीं डालना है। तो इसे भी हम अच्छे से मिला लेंगे। अब एक तरफ हम तवा गरम कर लेंगे। आप कोई भी तवे में पका सकते हैं। तो इसे हम अच्छे से ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। और ध्यान रहे फ्रेंड्स, हमें इसे मीडियम फ्लेम पे ही पकाना है, वरना हाई फ्लेम पे ये जल सकते हैं। तो अब इस तरीके से एक प्याज के टुकड़े से हम इसे ग्रीस कर देंगे। इससे बहुत ही मज़ेदार सा स्मोकी सा फ्लेवर आता है।
तो इस तरीके से हम चम्मच की मदद से बैटर को इस तरीके से फैला देंगे। बहुत ज़्यादा मोटा हमें रखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये फूलेगा तो ये ऑटोमेटिक मोटा हो जाएगा। तो हमें इसे पतला ही फैलाना है। अब यहाँ पे मन मुताबिक सब्जियाँ ऐड कर देंगे। तो बारीक कटा हुआ यहाँ पे मैं गाजर ऐड कर रही हूँ और थोड़ा सा यहाँ बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च ऐड करेंगे। साथ ही साथ हम यहाँ पे प्याज भी ऐड कर लेंगे। आप यहाँ पे टमाटर, जो भी सब्जी आपको पसंद है यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। अब इसी के साथ मैं यहाँ पे थोड़ा सा धनिया पत्ता भी ऐड कर दूँगी। अब हम इसे थोड़ा सा ढक करके इसके जब तक कि ऊपर की सरफेस अच्छे से सूख नहीं जाती है तब तक हमें इसे पका लेना है। तो ये देखिए इस इसे मैंने दो मिनट मीडियम फ्लेम पे इस तरीके से रख दिया है और ऊपर का सरफेस सूख गया है। मैं यहाँ पे थोड़ा सा इसमें मिर्ची भी ऐड कर दे रही हूँ। अगर आप मिर्ची कम खाना पसंद करते हैं तो इसे स्किप कर सकते हैं। तो ऊपर का सरफेस जब सूख जाए तो हमें इसमें थोड़ा सा ऑयल स्प्रेड कर देना है और इस तरीके से पलटते हुए हमें इसे सेक लेना है। बहुत ही कम तेल में ये बन करके रेडी हो जाता है और सुबह सुबह ये Breakfast तो बहुत ही मज़ेदार लगता है। आप इस recipe को ज़रूर ट्राई करिएगा। I hope ये recipe आपको ज़रूर पसंद आएगी। तो लीजिए ये बन करके तैयार है। हम सारे Breakfast इसी तरीके से बना लेंगे और मज़ेदार सी ये गेहूं की recipe हमारी बन करके तैयार है। तो ये recipe आपने ज़रूर नहीं देखी होगी, अगर नहीं है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब किए बगैर बिल्कुल ना जाएं। बहुत ही सॉफ्ट, बहुत ही मज़ेदार ये nashta बन करके तैयार होता है। आप बच्चों के टिफ़िन में भी इसे दे सकते हैं और इसे सुबह सुबह एंजॉय करिए और हेल्दी रहिए। मिलते हैं एक और recipe के साथ, तब तक के लिए टेक केयर एंड।